हेलो दोस्तों, welcome back on YouTube channel Star Study Point. दोस्तों इस वीडियो हम लेकर आप सभी के लिए बायोलॉजी जीव विज्ञान का मॉडल सेट ये थ्री है दोस्तों। इससे पहले मैंने आप लोग के यहाँ पे दो मॉडल सेट अपलोड कर दिए हैं बायोलॉजी जीव विज्ञान का, और यहाँ पे आप लोग को मिल भी रहा है दोस्तों फिजिक्स केमिस्ट्री बायो हिंदी का, ठीक है। मॉडल सेट के रूप में मैंने आप लोग को काफ़ी सारे बता काफ़ी सारे वीडियो में बताया भी था कि पंद्रह पंद्रह मॉडल सेट इस चैनल की ओर से दिया जाएगा आप लोग को एग्जाम से पहले पहले तक, तो आप लोग को मिल ही रहा है। तो वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर करना दोस्तों। ये सभी देख सकते हैं BSEB 12th exam 2021 model set paper और न्यू पैटर्न के रूप में मैं आप लोग को बता रहा हूँ, जो आप लोग के बोर्ड परीक्षा में काफ़ी सारे क्वेश्चन यहाँ से मिल सकते हैं, ठीक है। अगर आप भी दोस्तों क्लास ट्वेल्व के छात्र हैं, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में bell icon all notification select कर लीजिएगा, ताकि जैसे ही नया वीडियो कराऊंगा इसी तरह का आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। सभी सब्जेक्ट आप लोगों को चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव साथ में मॉडल सेट का तैयारी करना चाहते हैं दोस्तों अपने मोबाइल पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में इस वेबसाइट की मदद से आप लोग कर सकते हैं। Star study point dot com Google पे लिखिएगा तो सभी सब्जेक्ट का आप लोग को चैप्टर वाइज मटेरियल जो है मिल जाएंगे, तो जाकर आप लोग प्रैक्टिस सेट कर सकते हो। टेलीग्राम पे भी जरूर ज्वाइन हो जाएगा दोस्तों, टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो दोस्तों, इंस्टाग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया गया, या फिर यूजर नेम सर्च कीजिएगा स्टार स्टडी पॉइंट, जो छात्र चलाते हैं जाके फॉलो जरूर कीजिएगा। अगर किसी भी तरह का प्रॉब्लम होता है तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये मॉडल सेट थ्री है बायोलॉजी विज्ञान का। इसी तरह के आप लोग को सभी सब्जेक्ट का मिल रहा है दोस्तों, और लास्ट तक वीडियो देखिएगा क्योंकि ये सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और आप लोगों के बोर्ड परीक्षा में ये सारे क्वेश्चन काफ़ी बार पूछे गए हैं और मॉडल सेट के क्वेश्चन है, ठीक है। वही मैं आप लोग के यहाँ पे सिलेक्ट करके देता हूँ। उम्मीद करते हैं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को काफ़ी सारी जानकारी मिलेगा। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं।
डाउटनट किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो तो उस क्वेश्चन का फोटो खींचिए, क्रॉप कीजिए और सबमिट कीजिए। वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा पाँच सेकंड में। चाहे वह क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE board, UP, Bihar, Maharashtra, Rajasthan, किसी भी बोर्ड का हो, सिक्स टू ट्वेल्व से लेकर NEET, IIT, JEE, Mains, advance का हो, या किसी भी subject physics, chemistry, math, biology का हो, हर सब्जेक्ट का मिलेगा सॉल्यूशन। साथ ही डॉट नेट पे क्लास नाइन से ट्वेल्व तक लाइव क्लास हिंदी और इंग्लिश मीडियम में चल रही है। तीन करोड़ से अधिक बच्चों ने डाउनलोड किया है, तो आप भी कीजिए डाउनलोड डॉट नेट ऐप।
तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन पूछ रहा है कि पेंगुइन एवं डॉल्फिन के फ्लिपर्स दर्शाते हैं, the flippers of penguin and dolphin shows. ये जो फ्लिपर्स होता है दोस्तों वह पेंगुइन और डॉल्फिन को जो है स्विमिंग करने में हेल्प करता है। यानी यहाँ पर जो है फ्लिपर्स का जो है काम तो सेम है, बट इसका ओरिजिन और स्ट्रक्चर दोनों अलग अलग होता है दोस्तों, इसलिए फ्लिपर्स जो होगा एक दूसरे के लिए एनालॉगी ऑर्गन होगा। तो एक का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी, अनुरूपता यानी एनालॉगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि लंबवत द्विविभाजन पाया जाता है, longitudinal binary fission is found in. तो लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन कब होता है दोस्तों? जब किसी का डिवीजन लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से होता है और वो भी दो भाग में होता है तो लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन कहलाता है। तो इसका, इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है दोस्तों यूग्लिना, ठीक है। तो दो का जो है सही आंसर होगा सी, यूग्लिना, यानी यूग्लिना में जो है लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन होता है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि perisperm is remained portion of. तो पेरीस्पर्म जो है दोस्तों किसका रिमेन्ड पोर्शन है? तो पेरीस्पर्म जो है न्यूसेलस यानी बीजांड काय का जो है रिमेन्ड पोर्शन है। तो तीन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन पर बहुगुणिता को दर्शाता है? Which one of the following would represent allotriploid. तो इन सभी में दोस्तों बी जो है एलोट्रोप्लॉइड को दिखलाता है, दर्शाता है। तो चार का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन निषेचन आंतरिक होते हैं? In which of the following fertilization is internal. देखिए दोस्तों जब फर्टिलाइजेशन बॉडी के अंदर होता है तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन कहलाता है, जब फर्टिलाइजेशन बॉडी के बाहर होता है तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कहलाता है। तो इन सभी में दोस्तों एंजियोस्पर्म जो है, जो एक प्रकार का फ्लावरिंग प्लांट है, तो इनमें जो है इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। तो पाँच का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी, एंजियोस्पर्म में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ग्राम पॉजिटिव एवं ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया में मुख्य अंतर होता है उसके। The main difference between gram positive एवं gram negative bacteria due to. तो ये जो है दोस्तों ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया ये बेसिकली इसके सेल वॉल में डिफरेंस के कारण होता है, ठीक है। तो सिक्स का जो है सही आंसर होगा बी, कोशिका भित्ति यानी सेल वॉल के कारण जो है ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अत्यधिक अल्कोहल लेने से शरीर का कौन सा अंग सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है? Which organ of the body is most affected by excessive intake of alcohol. देखिए दोस्तों जब अत्यधिक अल्कोहल लेते हैं तो सबसे इफेक्टिव होने वाला अंग है वो है लीवर। लीवर पर दोस्तों सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो सेवन का जो है सही आंसर होगा बी, लीवर यकृत। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बैलेंस बिटवीन CO2 एवं O2 maintain due to. तो यहाँ पर जो दोस्तों इसका सही आंसर होगा वो होगा रेस्पिरेशन। यही अगर आता दोस्तों बैलेंस बिटवीन CO2 और O2 इन एटमॉस्फेयर, तो यहाँ पर दोनों आंसर हो जाता, रेस्पिरेशन भी और फोटोसिंथेसिस भी। लेकिन यहाँ पर इन एटमॉस्फेयर नहीं दिया है, केवल दिया है CO2 और O2 का मेंटेन। तो इसका जो यहाँ पर सही आंसर होगा वो होगा रेस्पिरेशन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ह्यूमुलिन शब्द का प्रयोग होता है, the term Humulin is used for. तो ह्यूमुलिन टर्म का यूज होता है दोस्तों ह्यूमन इंसुलिन के लिए। तो नाइन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी, मानव इंसुलिन के के लिए।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस का एक यानी मोनोहाइब्रिड क्रॉस यानी एक संकर क्रॉस में जीनोटाइप अनुपात है, the genotype ratio in monohybrid cross. तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस में दोस्तों जीनोटाइपिक रेशियो होता है वो होता है one is to two is to one, ठीक है, और फिनोटाइपिक रेशियो होता है थ्री इज टू वन। तो टेन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मलेरिया का कारण होता है, malaria is cause due to. तो मलेरिया होता है दोस्तों ये प्रोटोजोआ के कारण होता है, बेसिकली प्लाज्मोडियम, ठीक है, प्लाज्मोडियम ग्रुप के कारण जो है, जो एक प्रकार का प्रोटोजोआ का क्लास है प्लाज्मोडियम, इसके कारण जो है मलेरिया होता है। तो इलेवन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि खाद्य श्रृंखला में निम्नलिखित में सबसे अधिक आबादी किसकी है? Which one of the following has the largest population in food chain. तो फूड चेन में दोस्तों सबसे ज़्यादा संख्या होता है, अधिक पॉपुलेशन होता है, वो होता है डिकम्पोजर्स का, यानी अपघटनकर्ता का। तो ट्वेल्व का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी, डिकम्पोजर्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मेंडल के अनुसार कौन सा गुण प्रभावित होता है? According to Mendelism which character are dominant. तो डोमिनेंट कैरेक्टर होता है दोस्तों वो टॉल प्लांट और राउंड सीड, ये दोनों जो है डोमिनेंट कैरेक्टर है एक दूसरे में। तो थर्टीन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी, लंबा पौधा और गोल बीज, ठीक है, ये मेंडल का जो है डोमिनेंट कैरेक्टर है मटर के पौधे के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अमीबियासिस का कारक, कारक होता है, amoebiasis is cause due to. तो अमीबियासिस जो होता है दोस्तों एक प्रकार का पैथोजेनिक अमीबा के द्वारा होता है, जिसका नाम है एंट अमीबा हिस्टोलिटिका। तो फोर्टीन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि होमोसेपियंस का विकास कहाँ हुआ है? होमोसेपियंस एक्रॉस एरोज इन। तो होमोसेपियंस का उत्पत्ति है दोस्तों वो हुआ अफ्रीका से, अफ्रीका महादेश से, ठीक है। तो फिफ्टीन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर ए, अफ्रीका। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि उस कथन का चुनाव करें जो सबसे उत्तम परजीविता को दर्शाता है। Select the statement which explain the best parasitism. तो पैरासाइटिज्म वो होता है दोस्तों जो जो है दूसरे ऑर्गेनिज्म पर अपना जो है भरण पोषण करता है और उसको जो है इफेक्ट भी करता है, ठीक है। तो इन सभी में जो है पैरासाइटिज्म को दिखाएगा, इसका सही एग्जाम्पल होगा, सही स्टेटमेंट होगा वन ऑर्गेनिज्म आर बेनिफिटेड और अदर आर अफेक्टेड, ठीक है। तो सिक्सटीन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी, यानी एक जीव को लाभ होता है और दूसरे को पर भी प्रभाव पड़ता है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं एग्जाम्पल इसका, जैसे कि जो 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 कि ब्लड सकर एनिमल्स होता है दोस्तों, ये बेसिकली आप जानते होंगे कि मानव शरीर से ये खून पीता है और उसको इफेक्ट भी करता है, ठीक है। तो ये जो है पैरासाइटिज्म का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। आप जैसे जू ले सकते हैं, ठीक है, ये भी इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। और ये इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल खटमल भी है दोस्तों। खटमल भी मानव शरीर से खून चूसता है और उसको जो है इफेक्ट करता है, यानी कि एक को तो यहाँ पर बेनिफिट हो रहा है और दूसरे पर जो है निगेटिव प्रभाव पड़ रहा है। तो ये जो है पैरासाइटिज्म का अच्छा एग्जाम्पल है। तो 16 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी, यानी कि एक जीव को लाभान्वित होता है दूसरे पर भी इसका प्रभाव पड़ता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक जीन जोड़ा दूसरे जीन जोड़े को प्रभाव को दबा दबा देता है, इस घटना को कहते हैं a gene pair has the effect of another gene pair the phenomenon is. तो इस फेनोमेनन को बोलते हैं दोस्तों डोमिनेंस, ठीक है। जब एक जीन दूसरे जीव के प्रभाव को दबा देता है तो वो जो है डोमिनेंट जीन कहलाता है। तो सेवेंटीन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी, डोमिनेंस यानी प्रभावितता। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बढ़ता त्वचा कैंसर एवं उत्परिवर्तन दर की अधिकता किसके कारण है? Increase skin cancer and high mutation are due to. तो ये जो है दोस्तों ओजोन डिप्लेशन के कारण होता है, क्योंकि ओजोन डिप्लेशन से कारण सन से जो है आने वाला अल्ट्रावायलेट किरण जो है वो बेसिकली ह्यूमन स्किन में जो है कैंसर का मुख्य कारण होता है, ठीक है। ह्यूमन कैंसर में जो है सॉरी ह्यूमन स्किन में दोस्तों बेसिकली म्यूटेशन करता है और कैंसर को जो है उत्पन्न करता है। ये किसके कारण होता है? यूवी रे के कारण। और यूवी रे क्यों आता है? ओजोन डिप्लेशन के कारण, ठीक है। तो 18 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी, ओजोन परत में कमी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि विडाल परीक्षण किसकी पुष्टि करने के लिए किया जाता है? Widal test done to confirm. तो विडाल टेस्ट का यूज करते हैं दोस्तों टाइफाइड को जांच करने के लिए, ठीक है। टाइफाइड का पता लगाने के लिए विडाल टेस्ट किया जाता है। तो 19 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि गर्भ धारण अवधि है gestation is the period between. तो गेस्टेशन पीरियड है दोस्तों बेसिकली है फर्टिलाइजेशन और बर्थ ऑफ यंगवर्स, यानी कि निषेचन और शिशु जन्म के बीच का जो है पीरियड होता है वह गेस्टेशन पीरियड होता है। तो 20 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अंडाणु में बाहर से अंदर की ओर स्तरों का निम्न में से कौन सा क्रम होता है? The correct sequence of ovarian layer from outer to inner side. तो ओवेरियन लेयर का दोस्तों बाहर से अंदर की ओर जो है इसका सीक्वेंस होता है वो होता है कोरोना रेडिएटर, यानी कि कोरोना रेडिएटर सबसे बाहर होगा, इसके अंदर होगा जोना पेलुसिडा, इसके बाद होगा विटेलाइन, वाइटेलाइन मेम्ब्रेन। ठीक है, तो 21 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि गर्भ की प्रथम गति तथा इसके सिर पर बालों की उपस्थिति प्रायः गर्भावस्था के किस माह के दौरान अनुभव होती है? The first foetal movement and appearance of hairs on head occurs in which month of pregnancy. तो फर्स्ट फोएटल मूवमेंट जो होता है दोस्तों वो फिफ्थ मंथ में होता है। तो 22 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी, पाँचवें माह यानी फिफ्थ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 23 का कि लिंग जांच की कौन सी विधि का सबसे अधिक दुरुपयोग किया जाता है। ठीक है, the test which is misuse for sex identification of unborn baby. तो दोस्तों जो टेस्ट यूज मिसयूज किया जाता है वो टेस्ट है एमनियोसिंथेसिस। ठीक है, तो 23 का जो है सही आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर भी एमनियोसिंथेसिस टेस्ट, जिसका यूज की, मिसयूज किया जाता है दोस्तों सेक्स आइडेंटिफिकेशन में। तो 23 का सही आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जन्मवर नियंत्रण की विधि कौन सी है? Which of the following is the method of birth control. तो इन सभी में दोस्तों आईयूडीएस यानी कि इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस जो है ये बर्थ कंट्रोल का सबसे अच्छा मेथड होता है। इसके अंतर्गत आप कॉपर टी, मल्टीलोड 375 ये सभी जो डिवाइसेज है इसका यूज किया जाता है। तो 24 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा मत व्यक्तिगत जातिवृत्ति की पुनरावृत्ति करता है? Which view repeats the species. तो इसमें दोस्तों इसका सही आंसर होगा पुनरावृत्ति सिद्धांत यानी रिकैप्चुलेशन थ्योरी। तो 25 का सही आंसर होगा यहाँ पर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जैव विकास के सिद्धांत का मुख्य संबंध है। The theory of organic evolution is mainly concerned with. तो ऑर्गेनिक इवोल्यूशन का मेनली कंसर्न है दोस्तों ग्रेजुअल चेंजेस से, यानी कि विशिष्ट, अ, सृष्टिवाद से, ग्रेजुअल चेंजेस से। तो 26 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नांकित में कौन जात वायुजनित रोग कौन सा है? Which is the, the following is air borne disease. तो एयर बॉर्न डिजीज दोस्तों इनमें से जो है टीबी भी है, निमोनिया भी है और डिप्थीरिया भी है। यानी कि इनमें जो इन्फेक्शन होता है दोस्तों बेसिकली बैक्टीरिया के द्वारा होता है, लेकिन इन्फेक्शन का मेन माध्यम होता है वो एयर होता है। ठीक है, इसलिए ये जो है एयर बॉर्न डिजीज कहलाता है। तो 27 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी, इनमें से सभी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मलेरिया परजीवी के संक्रमण की मुख्य अवस्था है the infective stage of malaria parasite. तो मेन इन्फेक्टिव स्टेज होता है मलेरिया का दोस्तों, वो होता है स्पोरोजोइट्स। तो 28 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी स्पोरोजोइट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि द्रव यानी तरल पदार्थ को सेवेंटी टू एटी सेंटीग्रेड पर गर्म कर एकाएक तेजी से ठंडा करने की प्रक्रिया को कहते हैं the heating of liquid up to seventy to eighty degree centigrade followed by the rapid and cooling is known as. तो इस प्रोसेस को बोलते हैं दोस्तों पास्चु पास्चुराइजेशन, ठीक है। तो 29 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी पास्चुराइजेशन। बेसिकली दोस्तों ये दूध को प्रिजर्व करने के करने का एक अच्छा मेथड होता है, ठीक है। तो 29 का सही आंसर होगा बी। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद।